हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एग्जामिनेशन बहुत नजदीक आ गया, राइट? bpsc का एग्जाम सिर के ऊपर है, Facts का अंबार भी लग गया होगा। अब यहाँ पे शिकायत पता है क्या हो रही स्टूडेंट्स की, कि सर लगातार पढ़ रहे हैं, Facts याद नहीं होता, Facts भूल जा रहे हैं, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि मुझे याद है जितना पढ़ा हुआ है, और ये कॉन्फिडेंस एग्जाम में डुबा सकता है, है ना? लेकिन आप आज के पहले आपने कभी Facts को लेकर इस तरह से चीजें ना देखी होगी ना सुनी होगी। कारण यह है कि हम प्रॉब्लम पे एनालाइज नहीं करते कि दिक्कत कहाँ हो सकती है और दिक्कत क्या-क्या हो सकती है। दिक्कत मेरे हिसाब से Facts का नहीं है, दिक्कत है Facts के मैनेजमेंट का। Facts के मैनेजमेंट का। मैं कुछ एग्जांपल्स के साथ समझाऊंगा आपको, लेकिन उसके पहले आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि लिटरली Facts आपको याद नहीं है, या काम के Facts या एग्जामिनेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट Facts है वो याद नहीं है, या, या वो Facts आपको याद नहीं है जो आपको याद नहीं होना चाहिए। ये आपको देखना पड़ेगा ना कि क्या हमें वो Facts याद नहीं है जो नहीं होना चाहिए, तो टेंशन नहीं लेना है। और हमें जो Facts जरूरी है, हमें जो हमें Facts याद होना चाहिए वो याद है कि नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो Facts हमें याद है लेकिन जो याद नहीं होना चाहिए उस चक्कर में जो याद है उस पर भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। और ऐसे ही 90% स्टूडेंट के साथ हो रहा है, ऐसे ही हो रहा है। कैसे होगा भी देखते हैं। ये मान लो एक गोला है, that is Facts, ये Facts है। इस Facts के तीन पार्ट हैं। पहला की फैक्ट, दूसरा सेकेंडरी फैक्ट और तीसरा सपोर्टिव फैक्ट। ठीक है, एक हो गया की, दूसरा सेकेंडरी और तीसरा सपोर्टिव Facts. ये तीन अलग-अलग तरह के Facts होते हैं। कभी सुना है? नहीं सुना है ना? ये एक्चुअली में होता है। कई बार हमको सुनने की जरूरत नहीं होती, हम पढ़ते पढ़ते समझ जाते हैं और हमें जरूरत नहीं होती उसको डिफरेंस करने की कि ये, ये है, ये, ये है और ये फलाना दिमाग। लेकिन ये दिक्कत तब आती है जब हम चीजों को नहीं, जब हमें ये सारी चीजें परेशान करने लगती है, हमारे एग्जामिनेशन पे उसका असर होने लगता है, हम एग्जाम दर एग्जाम फेल करने लगते हैं, जबकि वो सारे नॉलेज है जिससे एग्जाम निकल सकता है। और एग्जामिनेशन के हॉल के बाहर आने के बाद या रूम में जब बैठ के आप पेपर देखते हो तो लगता है नहीं नहीं ये तो ठीक है, ये तो हम कर लेंगे, ये सब तो पढ़ा हुआ है, ये सब पढ़ा हुआ है, ये सब हम कर लेंगे, और एग्जामिनेशन हॉल में नहीं हो पाता, एग्जाम के पहले कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता। तो इसके पीछे है ये, ये जो Facts का अंतर है। देखिए कई बार आपने देखा होगा कि लंबे समय तक भी तैयारी करने के बाद वो चीज़ें समझ में नहीं आती, जो कि पहले अटेम्प्ट में आ जानी चाहिए। समझ में आ रहा है? पहले अटेम्प्ट में आ जाना चाहिए। अगर हम उसको समझ के काम करें ना तो ज़्यादा बेहतर है। जैसे की फैक्ट क्या होगा? की Facts वो Facts होते हैं जिससे एग्जामिनेशन के 80 परसेंट सवाल पूछे जाते हैं। 80 परसेंट सवाल की Facts से होता है और जो रहा बचा खुचा सवाल होता है वो 20 परसेंट के आसपास सेकेंडरी फैक्ट से होता है। ये मुख्य फैक्ट है, ये गौण फैक्ट है और ये सपोर्टिव यानी सहायक Facts है। अब एक कहानी, जब भी आप किसी से बात करते हैं, किसी से भी आप बात करते हो, तो वो करीब अगर दो तीन मिनट की बातें होती है, उसमें से आपको चीज़ें याद रखनी होती है कई बार दो तीन। जैसे अब बात हो रही है, अच्छा तुम बाज़ार जा रहे हो क्या? तो बाज़ार जा रहे हो तो अगर उधर से गुजरना ना तो थोड़ा सा एक दो एक केजी आलू एक केजी प्याज लेते आना। वैसे एक मौसा जी आ रहे हैं या चाचा जी आ रहे हैं तो आएँगे ना दो तीन दिन रुकेंगे तो उनके लिए इसकी ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि उनके भाई ने कॉल किया था मुझे। अब मान लो इतनी बात होगी, इसमें आपके लिए क्या काम है? इसमें आपके लिए काम, आपका की फैक्ट क्या है? आपके लिए की फैक्ट है कि आपको आलू और प्याज लाना है। That is, आपको याद यही रखना है ना। मौसा जी आ रहे हैं, ये याद रखने की बात नहीं है। आपको आलू प्याज लाना है ये याद है। मौसा जी आ रहे हैं, that is supportive fact. मौसा जी के भाई ने या चाचा जी के भाई ने कुछ बोला कि वो आने वाले, that is supportive fact. ये उन, ये मेन Facts नहीं है, ये मेन Facts नहीं है। हाँ, वो आ रहे हैं मान लो फलाने ट्रेन से, वो किसी ट्रेन से आ रहे हैं, मान लो चलो राजधानी से आ रहे हैं। अगर वो राजधानी से आ रहे हैं तो फिर आपको ये सेकेंडरी फैक्ट है जो आपको याद रखनी है। आपको अभी अभी आप मार्केट जा रहे हो तो आपको क्या याद रखना, आलू प्याज लेके आना है। अब चाचा आने वाले हैं उसको याद रखने की ज़रूरत नहीं, वो तो कहानी है। किस ट्रेन से आ रहे हैं वो आपको ध्यान रखना है। That is राजधानी, तुरंत इतने बजे आएगी, that is secondary fact. उसको हम लोग सेकेंडरी Facts कहते हैं। तो प्राइमरी और सेकेंडरी से आपका काम बन गया ना, आपने आलू प्याज भी आप लेके आ गए और आपको राजधानी ट्रेन ट्रेन से उनको रिसीव भी कर लेंगे। बाकी बीच में चाचा नाना मौसा दादा चाचे जो भी हुआ वो वो उस कहानी को पूरा करने का फैक्ट है और सब कुछ Facts है, सारे Facts है। यह वह है, इन सबको अगर हटा दिया जाए तो बाकी सारे लाइंस Facts ही होते हैं। That is supporting facts. तो और जितने भी आपके एग्जामिनेशन में Facts होते हैं यहीं पे। और एक बात बताऊँ आपको, यहाँ पे आप 90 परसेंट होते, 90 परसेंट आपका यहाँ पे पकड़ होता है, लेकिन ये जो सपोर्टिव Facts है इस पे पकड़ नहीं होता, जो नहीं भी होना चाहिए, ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सपोर्टिव फैक्ट के चक्कर में जाएँगे तो ऐसे गोते खाएँगे कि जीवन में कभी बाहर निकल ही नहीं पाओगे, कभी नहीं निकल पाओगे, क्योंकि सपोर्टिव फैक्ट की दुनिया इतनी बड़ी है ना कि आप क्या-क्या याद करेंगे, आप क्या-क्या याद करोगे।
आप ज़्यादा याद नहीं कर सकते, ठीक है? इसीलिए आपको ये डिफरेंस करना होगा। और या ये ये क्या करता है, आपके इस 80 परसेंट को और इस 20 परसेंट को, दोनों कॉन्फिडेंस को चकनाचूर करता रहता है। और आप इसी डायलेमा में घूमते रहते हैं कि अरे लगता है हमको फैक्ट याद नहीं हुआ और आपने सारे Facts को एक मान लिया। सारा Facts को आपने मान लिया, सिर्फ़ Facts ही है और सब Exam के लिए ही है। दिक्कत ये सारे Facts ही हैं और सारे Exam के लिए ही प्रॉब्लम यही हो रहा है। इस प्रॉब्लम को आपको, अब जैसे मैं एक छोटा सा एक पैराग्राफ आपको बता रहे हैं रंजीत सिंह के बारे में। देखिए रंजीत सिंह के बारे में पहले सुन लीजिए अच्छे से। पैराग्राफ में ये लिखा है, तोपखाने के समुचित विकास हेतु, तोपखाने के समुचित विकास हेतु, मैं Facts यहाँ पे लिख दूँ, तोपखाने के समुचित विकास हेतु 1810 में दरोगा ए तोपखाना, दरोगा ए तोपखाने की नियुक्ति की गई, ठीक है, नियुक्ति की गई। रंजीत सिंह के तोपखाने को चार भागों में डिवाइड किया गया। यहीं पे हम लिख देते हैं तोपखाना ए, ऐसे करके चार है, तोपखाना ए अस्पी, एक है अस्पी, दूसरा क्या है, दूसरा है पीली, तीसरा है जमरुक और चौथा है गवी। बस देख लेना कुछ बस एग्जाम्पल के लिए, गवी, ठीक है, गवी। तो ये चार इनका तोपखाना है। अब इस चार तोपखाना में इन्होंने लिखा कि रंजीत सिंह के पास कुछ विद्वान कहते हैं कि 122 बड़ी तोपें हैं और 190 मध्यम आकार की तोप है। 122 बड़ी तोपें हैं, 190 मध्यम आकार की तोप है। तोपखाने का प्रारंभ स्टार्टिंग जो था वो फ्रांसीसी जनरल कोर्ट के द्वारा किया गया, बाद में लहना सिंह भी उसके साथ जुड़ गए थे। इतनी सारी कहानी है, फटाफट फिर से सुनिए। तोपखाने के समुचित विकास हेतु 1810 में दरोगा ए तोपखाने की नियुक्ति की गई। रंजीत सिंह के तोपखाने को चार भाग में डिवाइड किया जाता है, तोपखाना है अस्पी, तोपखाना है पीली, तोपखाना है जमरुक, तोपखाना है गबी। और कुछ विद्वानों के अनुसार रंजीत सिंह के पास 122 तोपें थी, बड़ी तोपें, 190 छोटी तोपें। और रंजीत सिंह तोपखाना का स्टार्टिंग यानी प्रारंभ फ्रांसीसी जनरल कोर्ट और बाद में कर्नल गार्डनर के द्वारा किया गया। लेहना भी तोपखाना के कार्यों को आगे बढ़ाते। इतने सारे Facts हैं। अब इसको जब ठीक से देखेंगे तो आपके लिए की Facts कौन सा है? आपके लिए की फैक्ट इसमें बस एक ही है, वो है ये।
क्योंकि आपको टॉपिक वाइज की fact, secondary fact, supportive fact change होता रहेगा, चेंज होता रहेगा। ये दरोगा तोपखाना जो है, रंजीत सिंह के द्वारा दरोगा तोपखाने की स्थापना की गई, दैट इज प्राइमरी फैक्ट. और जो ब्रिटिश थे फ्रांसिस कोट और गार्डनर, उन्होंने स्टार्ट किया इसको। ये आपका सेकेंडरी है, तो ये हो गया प्राइम, ये नहीं सॉरी, ये इसको भी आप प्राइमरी मान सकते हो। ये हो गया की फैक्ट, ये हो गया की फैक्ट। मात्र दो ही की फैक्ट है, बहुत आपको अब और याद करना है, करना है तो 1810 में स्थापना किया, ये सेकेंडरी के रूप में ले सकते हो और इसको सेकेंडरी फैक्ट आप रख सकते हो, सेकेंडरी फैक्ट में रख सकते हो। 122, 190, लहना सिंह, ये सब सबको छोड़ दीजिए, वो सब याद नहीं रखना। अब आपके दिमाग में आएगा कि 122 बड़ी तोपे, 110 छोटी तोपे, तब तो हो गया, पढ़ लिए आप, क्योंकि ऐसे ऐसे फैक्ट्स तो भरे पड़े हैं, कितना पढ़ोगे। तो आपको डिफरेंस करना होगा कि दरोगा तोपखाना सबसे इंपॉर्टेंट है, दूसरा जो फ्रांसीसी थे वो इंपॉर्टेंट है, बाकी सब छोड़ सकते हो। बहुत करिएगा तो इसको सेकेंडरी में ले लीजिए। एक और छोटा सा है, देखो सपोर्टिव फैक्ट का एग्जाम्पल सुनिए एक और। भारतीय संविधान संघीय है यानी फेडरल है और दो लक्षण एकल और संघीय का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन इसमें केवल एकल नागरिकता का प्रावधान है। मैं इसको भी आपको बता ही देता हूं, इसको भी देखिए, भारत का संविधान क्या है? संघीय, ठीक है, एकल नागरिकता, एकल नागरिकता है, संविधान संघीय है, लेकिन इसमें केवल एकल नागरिकता का प्रावधान है। भारतीय नागरिकता का, वो एकल नागरिकता क्या है? भारतीय नागरिकता। दूसरी ओर अमेरिका जैसे देशों में प्रत्येक व्यक्ति के पास ना केवल राष्ट्रीय, ना केवल एक देश की नागरिकता होती है, बल्कि जिस राज्य में रहता है उस राज्य की भी नागरिकता हो। हो गया, अमेरिका का जिक्र यहाँ पे है, अमेरिका का जिक्र है। अब देखिए, इसीलिए वह अपने अधिकार के दो समूहों का लाभ उठाता है। पहला राष्ट्रीय सरकार के द्वारा प्रदान किया गया, दूसरा राज्य सरकार के द्वारा प्रदान किया गया। भारत के सभी नागरिक, चाहे वो किसी भी राज्य में पैदा हुए हो या रहते हो, संपूर्ण देश में नागरिकता के समान राजनीतिक और नागरिक मतलब नागरिकता के समान राजनीतिक और नागरिक नागरिकता समथिंग है, आ, नागरिकता के समान राजनीतिक और नागरिक अधिकार प्राप्त होगा, कोई भेदभाव नहीं किया जाए। सभी नागरिकों की एकल नागरिकता और समान अधिकारों के अनेक प्रावधानों के बावजूद, यानी एकल नागरिकता, एकल नागरिकता मतलब समान अधिकार के बावजूद सांप्रदायिक दंगे, वर्ग संघर्ष, जातिगत विवाद, जातीय विवाद, ये सब होते रहते हैं। यही है ना।
अब बताइए कि इतने सारे स्टोरी के बीच में आपसे दो ही चीज पूछा गया है, ये सारे स्टोरी का निचोड़ यही है कि भारत में सिंगल सिटीजनशिप है, एकल नागरिकता है और एज ए नागरिक के स्तर पे किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं है। अमेरिका में डुअल मेंबर सिटीजनशिप है, एक सेंटर में और एक स्टेट का। That is इतना ही कहा गया है। इसके लिए इतने सारे सपोर्टिव Facts हैं। अब इतने सपोर्टिव Facts को जब आप पढ़ेंगे तो स्टार्टिंग में स्टूडेंट्स को दिक्कत होता है, ठीक है, स्टार्टिंग में दिक्कत होता है। तो ये चीजें, इन चीजों को आपको समझना पड़ेगा। तो supporting facts, key facts and secondary facts, ये तीनों Facts अलग-अलग होते हैं। आपको आपका पकड़ इस की Facts पे, की Facts पे हमेशा होता है, हमेशा होता है, स्टार्टिंग से होता है, याद रखिएगा। सिर्फ आप गलत फहमी के शिकार होते हैं। आपका अगर कोई किसी पे पकड़ नहीं होता तो वो सेकेंडरी फैक्ट पे नहीं होता, सिर्फ सेकेंडरी फैक्ट पे नहीं होता, हमेशा प्राइमरी फैक्ट पे पकड़ होता है सबका स्टार्टिंग से। अब सवाल है कि हम कैसे तय करेंगे कि कौन सा प्राइमरी है या कौन सा की है, कौन सा सेकेंडरी है, कौन सा सपोर्टिव है। इस ये देखो, ये टॉपिक बाई टॉपिक अलग होगा। गांधी जी का टॉपिक आ जाएगा, फ्रीडम मूवमेंट का आएगा, तो जो बहुत सपोर्टिव है वो मेन फैक्ट में बदल जाएगा, ठीक है, जो सॉरी सेकेंडरी जो है वो मेन फैक्ट में बदल जाएगा, बहुत सपोर्टिव फैक्ट सेकेंडरी में बदल जाएगा, लेकिन तब भी कैटेगरी वहां पे भी बनेगा। अब आप अब नए स्टूडेंट हैं, नहीं समझ पा रहे तो कैसे होगा? देखिए, previous year question paper, normal question paper, test paper नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जो पुराने साल में पूछे गए क्वेश्चन पेपर है ना, अलग अलग एग्जामिनेशन के, वो जिस ट्रैक पे तैयारी कर रहे हैं, जिस ट्रैक पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जिस ट्रैक पे उनका ए बी सी डी का ऑप्शन है, वो जो ट्रैक है वही आपका प्राइमरी एंड सेकेंडरी, बस वही आपका प्राइमरी सेकेंडरी है। उसी के पेरीफेरी में जो Facts है वही प्राइमरी Facts होगा या सेकेंडरी Facts होगा, बाकी सारे के सारे सपोर्टिव Facts. तो आपको सबसे बेहतर तरीका है तैयार पता करने का, जो प्रीवियस ईयर है अलग-अलग एग्जामिनेशन का, तो आपको समझ में आएगा किस तरह के सवालों पे ज्यादा फोकस किया जा रहा है, किस तरह के जो सेकेंडरी Facts है वो कभी-कभी आ रहा है या प्राइमरी को सपोर्ट करता हुआ आ रहा है, वो क्या है। और ये जो पूछा गया है तो इस तरह के क्या और भी Facts हैं? अगर और भी Facts हैं जो इंपॉर्टेंट हैं तो उसको आप सेकेंडरी में डाल के पढ़िएगा, प्राइमरी को छोड़ दीजिए, प्राइमरी तो अलग ही है, और सपोर्टिव फैक्ट को अलग कर दीजिए। जैसे ये अलग होगा, आपके दिमाग के अंदर जो उलझन चल रही है ना, वो उलझन एक ही बार समाप्त, वो उलझन एक ही बार समाप्त हो जाएगा, उसको फिर टाइम नहीं लगना है, ठीक है। वो उलझन एक ही बार समाप्त हो जाएगा और बहुत आसानी से आप, बहुत आसानी से जो आपके पास है ना पहले से ही, उसी पे कॉन्फिडेंस आ जाएगा। नया पढ़ने की जरूरत भी नहीं होगी, आप बस उसको रिवाइज करेंगे और उस रिवीजन में ये छूट जाएगा।
क्लियर हो गया? एग्ज़ाम नज़दीक है, अब तो दस बार पढ़ लोगे। अब तो दिक्कत नहीं है ना, अब तो दस बार पढ़ लेंगे। तो आराम से जाइए और पढ़िए। एग्जामिनेशन बहुत नज़दीक है तो नज़दीक में सपोर्टिव Facts पे ध्यान रखिए, उसको साइड कीजिए, कॉन्फिडेंस अपने आप बिल्डअप हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।